नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अविरल और आप देख रहे हैं घूमो जी भरके दोस्तों इससे पहली वीडियो में मैंने आपको शिमला के बारे में बताया था कि शिमला का नाम शिमला कैसे पड़ा और आज हम आपको लेकर आए हैं शिमला माल रोड के एतिहासिक चर्च की ओर वीडियो को द्वारा आज हम आपको बताएंगे कि रिज मैदान शिमला पर इस्थापित एतिहासिक क्रैस्ट चर्च का असली इतिहास क्या है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को उससे पहले फिर वही कि अगर आप चैनल को देख रहे हैं लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे लाल बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हिल्सकुन शिमला के रिजमदान परिस्तित एतिहासिक क्राइश चर्च को राजधानी का ताज कहा जाता है यह उत्री भारत में सबसे दूसरा सबसे पुराना चर्च है जिसकी खूपसूरती आज भी लोगों को लुभाती है अंग्रेजी शाशनकाल में बना यह चर्च आज भी शिमला की शान बना हुआ है वर्ष 1857 में नियो गोतिक कला में बना यह चर्च एंगी केथन ब्रिटिश कम्यूनिटी के लिए बनाया गया था जिसे उस समय सिमला कहते थे यह चर्च काफी किलोमेटर दूर से एक ताज की तरह दिखाई देता है जब भी आप शिमला आएं तो शिमला के उची पहडी परवतों पर आपको शिमला का चर्च माल रोड पर दूर से ही दिखाई देगा क्राइस चर्च को करनल जेटी बाईलियों ने 1844 में डिजाइन किया था इसका निर्माण करीब 13 साल बाद 1857 में शुरू किया गया था दोस्तो इस चर्च के उपर लगी बड़ी घड़ी 1860 में करनल डम बेल्टन ने दान में दी थी चर्च पर लगा पोर्च 1873 में जोड़ा गया इसके बाद बले ही इस घड़ी की नहीं चल पाई हो लेकिन यह चर्च दर्शकों ने अपनी पहचान बरणा कर रखने में काम्याब हमेशा रहा है चर्च में पाँच बड़ी खिड़किया लगी हैं जो कीमती कांट से बनाई गई हैं यह खिड़किया इसाई धर्म के विश्वास, उमीद, परोपकार, धहर्य और विनम्ता का प्रतीक हैं दोस्तों यह चर्च हर रविवार को खुला रहता है अगर आप माल रोड पर संड़े के दिन खुम रहे हैं तो आप इस चर्च के अंदर रविवार को जा सकते हैं हर साल देश विदेश से शिमला आने वाले लाखों सलानी इस चर्च में जाना नहीं भूलते यहां आने वाले टूरिश चर्च के सामने फोटो भी खिचवाते हैं प्रशाशन ने भी इस एतिहासिक इमारत को बचाने में काफी परियास किया है इसकी कलाकरती के साथ छेड़ चाड़ नय हो इसके लिए पुक्ता प्रबंद भी किये गए हैं दोस्तों ये हिमाचल परदेश शिमला राजधानी की एक धरोवार है कि जब भी आप माल रोड शिमला रिज मदान पर घूमने आएं तो इस चर्च को संड़े के दिन अंदर से देखना ना भूलें बड़ा ही एतिहासिक और प्राचीन समय का सब दुनिया का भारत का सबसे पुराना दूसरे नंबर का ये चर्च है इस चर्च के पास आपने देखा ही होगा कि काफी बॉलिवोर्ड फिल्म्स की शूटिंग भी हो चुकी है तो दोस्तों ये था शिमला का क्राइस चर्च जो की माल रोड रिजमदान पर एतिहासिक तोर पर इस्थापित है मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो और अगली बड़ी जानकारी के साथ तब तक देखते रहिए और सब्सक्राइब करना ना भूले गूमो जी भर के